देश में जानलेवा कोरोना वायरस की दूसरी लहर का कहर ऐसा बरपा है कि अस्पतालों में ऑक्सीजन की कमी हो गई थी। देश में हाहाकार मच गया और मरीज अस्पतालों में और ऑक्सीजन के लिए अस्पतालों के बाहर भटकते नजर आए। अस्पतालों के बाहर ऑक्सीजन नहीं मिलने से कई मरीजों ने दम तोड़ दिया। इस दौरान रेलवे ने ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों के जरिए राज्यों को ऑक्सीजन मुहैया कराई। तो वहीं आज रेल मंत्री पियूष गोयल ने बताया है कि ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों ने कोरोना मरीजों तक 20,000 मीट्रिक टन ऑक्सीजन पहुंचाने का मील का पत्थर पार कर लिया है। पियूष गोयल ने ट्वीट कर लिखा कि ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों ने भारत में कोरोना के रोगियों के लिए करीब 20,000 मीट्रिक टन ऑक्सीजन उपलब्ध कराने का मील का पत्थर पार कर लिया है। उन्होंने ये भी बताया कि अब तक 300 ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों ने राष्ट्र की सेवा में अपनी यात्रा पूरी की है। साथ ही आपको बता दें कि रेलवे ने अब तक करीब 15 राज्यों के उनतालीस शहरों में करीब एक हजार एक सौ बासठ से ज्यादा टैंकरों के माध्यम से ऑक्सीजन पहुंचाई है। ऑक्सीजन एक्सप्रेस ट्रेनों ने 24 अप्रैल को आपूर्ति शुरू की और महाराष्ट्र को 126 टन ऑक्सीजन मिली है। दक्षिण के राज्यों में आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, कर्नाटक और तेलंगाना भी शामिल है, जहां प्रत्येक राज्य को 1000 टन तरल मेडिकल ऑक्सीजन की आपूर्ति रेलवे ने की। ये ट्रेनें जिन 15 राज्यों में पहुंची उनमें उत्तराखंड, कर्नाटक, महाराष्ट्र और मध्य प्रदेश, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु, हरियाणा, तेलंगाना, पंजाब, केरल, दिल्ली, उत्तर प्रदेश और झारखंड शामिल है। वहीं भारत के विदेश मंत्री एस जयशंकर ने शुक्रवार को अपने अमेरिकी समकक्ष एंटनी ब्लिंकन से मुलाकात की। दोनों के बीच कई मुद्दों पर विस्तृत बातचीत हुई और जयशंकर ने कोविड 19 महामारी से मुकाबले के मुश्किल समय में भारत का साथ देने और एकजुटता दिखाने के लिए बाइडेन प्रशासन को धन्यवाद दिया है। विदेश मंत्री जयशंकर ने अमेरिका की आधिकारिक यात्रा पर इस दौरान उन्होंने 20 जनवरी को जो बाइडेन के अमेरिकी राष्ट्रपति बनने के बाद यूएस का दौरा करने वाले जयशंकर पहले भारतीय कैबिनेट मंत्री बने। मुलाकात में ब्लिंकन ने कहा कि कोविड 19 की शुरुआती दिनों में भारत ने अमेरिका की जो मदद की थी उसे अमेरिका कभी नहीं भूलेगा। उन्होंने ये भी कहा कि अब हम यहाँ सुनिश्चित करना चाहते हैं कि हम भारत के लिए और उसके साथ खड़े रहें। बैठक से पहले दोनों नेताओं ने विदेश विभाग में मीडिया बातचीत की और इसमें जयशंकर ने कहा कि हमारे पास चर्चा करने के लिए बहुत सारे मुद्दे हैं। मुझे लगता है कि हमारे संबंध कुछ वर्षों में मजबूत हुए हैं और मुझे बहुत विश्वास है कि आगे भी ऐसा ही जारी रहेगा। मैं कठिन समय में हमारा साथ देने के लिए और एक एकजुटता दिखाने के लिए अमेरिका का आभार व्यक्त करना चाहता हूं। तो वहीं ब्लिंकन ने ये कहा कि अमेरिका और भारत कई महत्वपूर्ण चुनौतियों पर साथ मिलकर काम कर रहे हैं।
साथ ही उन्होंने कहा कि हम एक साथ कोविड 19 का सामना करने के लिए एकजुट हैं और हम जलवायु परिवर्तन से उत्पन्न चुनौती से निपटने के लिए एकजुट हैं और कई चुनौतियों से निपटने के लिए संयुक्त राष्ट्र की संस्थानों और क्वाड के माध्यम से एक साथ भागीदारी कर रहे हैं। क्वाड अमेरिका, भारत, जापान और ऑस्ट्रेलिया का एक ग्रुप है, जिसका उद्देश्य इस क्षेत्र में चीन की आक्रामक कार्रवाइयों के बीच रणनीतिक रूप से महत्वपूर्ण इंडो पैसिफिक रीजन में नियम आधारित व्यवस्था को मजबूत करना है। और वहीं खबर खेल जगत से जुड़ी, बता दें भारत की स्टार बैडमिंटन खिलाड़ी साइना नेहवाल का आखिरी ओलंपिक खेलने का सपना टूट गया है। साइना नेहवाल इस साल होने वाले टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई नहीं कर पाई। विश्व बैडमिंटन महासंघ ने इस बात की जानकारी दी है। तो वहीं किदाम्बी श्रीकांत भी टोक्यो ओलंपिक के लिए क्वालिफाई करने में कामयाब नहीं हो पाए। विश्व बैडमिंटन महासंघ ने साफ किया है कि क्वालिफिकेशन अवधि के अंदर कोई और टूर्नामेंट नहीं होगा और मौजूदा रैंकिंग सूची में कोई भी बदलाव नहीं किया जाएगा। विश्व के पूर्व नंबर एक पुरुष खिलाड़ी श्रीकांत और लंदन खेलों यानी 2012 ओलंपिक की कांस्य पदक विजेता साइना की उम्मीदें लगभग उसी वक्त टूट गई थी जब कोविड 19 महामारी के कारण सिंगापुर में होने वाले ओलंपिक क्वालिफायर के आखिरी टूर्नामेंट को रद्द कर दिया गया था। आपको बता दें, बीडब्ल्यूएफ ने यह कहा कि पुष्टि कि बीडब्ल्यूएफ ने यह पुष्टि कर सकता है कि टोक्यो 2020 ओलंपिक खेलों की क्वालिफाइंग समय के अंदर अब कोई और टूर्नामेंट नहीं खेला जाएगा। टोक्यो खेलों की क्वालिफाइंग अवधि आधिकारिक तौर पर 15 जून 2021 को खत्म हो रही है। ऐसे में वर्तमान रेस टू टोक्यो रैंकिंग में बदलाव नहीं होगा। मौजूदा स्वास्थ्य संकट के कारण विश्व निकाय ने तीन महत्वपूर्ण आयोजनों को स्थगित करने के बाद क्वालिफिकेशन अवधि को लगभग दो महीने बढ़ाकर 15 जून कर दिया था। तो वहीं कोरोना वायरस महामारी की दूसरी लहर के कारण हालांकि इंडिया ओपन, मलेशिया ओपन और सिंगापुर ओपन का आयोजन नहीं हो रहा है, जिससे श्रीकांत और साइना को क्वालिफिकेशन हासिल करने का मौका नहीं मिला। भारत के लिए महिला एकल में पीवी सिंधु, पुरुष एकल में बी साई प्रणीत और चिराग शेट्टी, साथ ही सात्विक साइराज रंकीरेड्डी की पुरुष युगल जोड़ी ने क्वालिफिकेशन हासिल किया है।